चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा a man bought two goats for rupees one zero zero eight, he sold one at a loss of twenty percent and other at a profit forty four percent. If each goat was sold for the same price, the cost price of the goat which was sold at a loss. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि एक व्यक्ति ने दो प्रकार की गोट खरीदी, दो बकरियां खरीदी, one eight one zero zero eight में खरीदी, एक को बीस परसेंट के लॉस पे बेच बेच दिया और एक को <clears throat> फोर्टी फोर के प्रॉफिट पे बेच दिया, और दोनों का जो विक्रय मूल्य है वो सेम है। तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि which was sold at a loss, कौन सी जो बकरी है वो लॉस पे बेची गई है वो बताना आपको। तो चलिए आइए बात करते हैं इस क्वेश्चन की। इसको दो तरीके से करेंगे, एक हम डायरेक्ट करेंगे और एक हम एक्स मान के करेंगे। तो पहले हम इसे समझ लेते हैं कि एक्स मान के करेंगे, उसको फिर छोटा कैसे करेंगे। मान लेते हैं कि जो इसकी कॉस्ट प्राइस है, एक बकरी की जो कीमत है वो एक्स रुपीज़ है, एक्स रुपीज़ है, तो दूसरी कितनी होगी, वन ज़ीरो ज़ीरो एट माइनस का एक्स होगी। ये दोनों के क्रय मूल्य है। एक को वो क्या करता है, बीस परसेंट के लॉस पे बेचता है, यानी बीस परसेंट निकालूंगा तो अस्सी बटे में सौ में बेचेगा, बराबर में हो जाएगा। दूसरे को कितने बेचेगा, चवालीस परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी चवालीस परसेंट निकालेंगे तो वन फोर फोर बाय में आपका हंड्रेड हो जाएगा। अब ये दोनों के विक्रय मूल्य बराबर हो जाएंगे, इसका मतलब ये दोनों वैल्यू कट गई। कटने के बाद मैं इसे कहूँगा ऐसे सोलह पंजे अस्सी और सोलह निम्मा एक सौ चवालीस, तो ये मेरे पास में फाइव एक्स हो जाएगा। बराबर में क्या होगा, one zero zero eight into में नाइन माइनस का ये नाइन एक्स हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो मेरे पास में फोर्टीन एक्स हो जाएगा, बराबर में one zero zero eight into में कितना हो जाएगा आपका नाइन, चौदह से इसको काटेंगे तो सेवेंटी टू आएगा, एक्स इजकल टू में सेवेंटी टू इंटू में नाइन, तो नौ दूनी अठारह और नौ दूनी अठारह एक नौ सौ चौंसठ, यानी कि सिक्स फोर एट जीरो आएगा जिसको लॉस पे बेचा होगा, यानी कि ऑप्शन ए, क्योंकि एक्स की वैल्यू माने मानती लॉस वाली बकरी जो होगी वो सिक्स फोर एट रुपीज़ की होगी। अगर इस तरह से नहीं करना तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो एक क्वेश्चन आपका और आसानी से हो जाएगा। कैसे जरा देखिए, मुझे एग्जामिनर ने कहा है कि जो पहले वाली बकरी है और जो दूसरे वाली बकरी है उन दोनों का सेलिंग प्राइस जो है वो बराबर है। तो मैंने मान लिया कि इसका सेलिंग प्राइस सौ रुपये है तो इसका भी तो सौ रुपये होना चाहिए। अगर इसका सेलिंग प्राइस सौ रुपये तो ये कितने बिकी थी, बीस परसेंट के घाटे में बिकी थी, यानी कि अगर मैं इसे हंड्रेड बाय में एटी से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास में इसका कॉस्ट प्राइस आएगा। इसको सोल्व करूँगा तो इससे निकालूंगा तो कितना होगा, हंड्रेड बाय में कितना हो जाएगा, वन फोर्टी फोर हो जाएगा आपका। इससे इससे ये और ये गया तो ये इससे गया तो ये आठ सोलह, सोलह पंजे अस्सी और सोलह निम्मा एक सौ चवालीस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो नो रेशियो में आपका फाइव आ जाएगा। इन दोनों को ऐड करेंगे तो फोर्टीन आ रहा है, जबकि उन दोनों की कॉस्ट प्राइस का सम कितना होना चाहिए, वन ज़ीरो ज़ीरो एट होगा। इससे आप डिवाइड करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा, सेवेंटी टू से इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका सिक्स फोर एट आएगा, यानी कि ऑप्शन जो ए होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।